बहुत स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं The News और आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। देखिए, एक सर्वे हुआ है कि किस तरीके से Congress पार्टी क्या अब आम आदमी पार्टी के साथ अलग होती दिखाई देगी। एक तो पहले देखिए, Amit Shah ने कहा था अभी अभी तीन दिन पहले lok sabha में कि देखिए ये बिल पारित हो जाएगा, पेश हो जाएगा तो केजरीवाल Congress का साथ छोड़ देंगे। तो दर्शकों, यहाँ बात सच हो रही है और ऐसा लग रहा है कि वाकई Amit Shah की बातें सच होने वाली है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूं, जरा इस खबर को समझिए और ये जानने की कोशिश भी कीजिए कि किस तरीके से Congress और आम आदमी पार्टी के बीच पहले से नहीं बन रही थी, लेकिन केवल गठबंधन को बचाने के लिए Congress पार्टी के तमाम नेताओं की नाराजगी के बाद भी आला कमान ने आम आदमी पार्टी का साथ दे दिया। लेकिन अध्यादेश पर, दिल्ली संशोधन बिल पर आम आदमी पार्टी दोनों सदन में हार गई। शनिवार को इसके लिए राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी है और अब देखिए दिल्ली सेवा बिल कानून बन गया। Amit Shah ने दोनों सदन में इस बिल को रखा था और इस बिल पर जब वोटिंग हुई तो राज्यसभा, lok sabha में दोनों जगह बम्पर BJP की जीत हुई है। चलिए अब बात करेंगे सी वोटर्स की। एक सर्वे कराया गया जब Amit Shah ने सदन पर बड़े कॉन्फिडेंस में यह बातें कही थी कि देखिए Congress पार्टी ये बात समझ जाइए, यही आम आदमी पार्टी आपका वोट खा रही है, आपको बर्बाद कर रही है। Amit Shah ने ऐसा इशारों में कहा था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आज इस बिल को पारित होने के बाद Congress पार्टी सुन लो कान खोल के, आज arvind kejriwal आपका साथ छोड़ देंगे। और देखिए इस सर्वे में आया है कि 30% लोगों का मानना है कि Congress का साथ आम आदमी पार्टी छोड़ देगी और देखिए 31% लोगों का मानना है कि नहीं छोड़ेगी और कुछ परसेंट लोगों ने कहा है कि कुछ कहा नहीं जा सकता। देखिए एक सर्वे किया गया, क्या अध्यादेश बिल पारित होने के बाद आम आदमी पार्टी Congress पार्टी का हाथ छोड़ देगी? और वैसे भी देखिए ये सेमीफाइनल दर्शकों को बताया गया, arvind kejriwal का सेमीफाइनल भी इसको करार दिया जा रहा था। अब ऐसे में जब विपक्ष को पूरा एकजुट कर लिया था केजरीवाल ने, आप बिल पर समर्थन कीजिए, आप कीजिए, आप कीजिए, देखिए हर दरवाजे को खटखटाते हुए नजर आए थे। अब ऐसे में देखिए सभी पार्टियों ने समर्थन केवल और केवल गठबंधन के मद्देनजर दिया था। हार गए केजरीवाल दिल्ली बिल को लेकर। और अब देखिए एलजी तय करेंगे ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला, केंद्र सरकार तय करेगी। पूरे के पूरे संवैधानिक तरीके से इस बिल को पेश किया गया है। हालांकि आम आदमी पार्टी लगातार ये बातें कह रही है। देखिए 30% लोगों ने हाँ में जवाब दिया दर्शकों, और 30% लोगों का मानना है कि सीएम केजरीवाल अब Congress से दोस्ती तोड़ देंगे। 30% ने हाँ कहा, यानी कि Congress के साथ सीएम केजरीवाल दोस्ती तोड़ देंगे।
और देखिए उनचालीस परसेंट लोगों ने कहा कि नहीं भी तोड़ सकते हैं। मतलब अगर बात करें सर्वे की तो ज्यादा लोग ये कह रहे हैं कि नहीं भी तोड़ सकते हैं, जबकि तीस परसेंट देखिए कह रहे हैं, और ये तीस परसेंट की जनता खेल कर सकती है अपने जवाब के द्वारा। हो सकता है कि आने वाले कुछ ही दिन में केजरीवाल ये ऐलान करेंगे कि I am not of the part of this गठबंधन, और कुछ भी हो सकता है। केजरीवाल वैसे भी अपने आप को सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा बताते हैं और कहते भी है कि मेरी राजनीति इन सभी पार्टियों से अलग है, मैं तो आम इंसान हूं और आम जनता के लिए राजनीति करता हूं। खैर, इस सर्वे ने एक नया शगुफा छोड़ दिया है कि क्या केजरीवाल वाकई Amit Shah की बातों को सच करते दिखाए। देखिए गौरतलब है, अब राष्ट्रपति से मंजूरी मिल गई है, पूरा ट्रांसफर पोस्टिंग मामला चला गया किसके हाथ? केंद्र सरकार के हाथ में। अब एमएलए Saurabh Bhardwaj जी से कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चंस पूछे गए कि आप तो सर बताइए किस तरीके से ये अब बन चुका है कानून, तो क्या कहेंगे? अब Saurabh Bhardwaj ने, जिन्होंने आईपीएस अफसरों को डराया था, आपको याद होगा कोई ऐसे आईएएस और आईपीएस अफसरों का नाम आया था दो महीने पहले, जब कहा गया था कि हमें तो नौकरी का खतरा Saurabh Bhardwaj की तरफ से लग रहा है, Saurabh Bhardwaj हमारे ऊपर पीछे पड़े हुए हैं। देखिए सीनियर आईपीएस अफसरों ने ये बातें कही थी Saurabh Bhardwaj के लिए, आम आदमी पार्टी के एमएलए हैं, और ऐसे में जिस तरीके से इन्होंने ये बातें कही है, इन्होंने फिर से देखिए संविधान की बात की है, मतलब अब कानून बन चुका है बिल, उसके बावजूद भी देखिए अगर वो बिल सही नहीं होता तो सदन में इसके अपोजिशन में कई लोग खड़े होते, लेकिन नहीं, कई ऐसी पार्टियों को भी लगा, बीजू जनता दल हो गई, देखिए कई ऐसी पार्टी को लगा कि ये बिल सही है, और वैसे भी दिल्ली की सरकार ऐसी तरीके से चली है, चाहे शीला दीक्षित बात करें, चाहे सुषमा स्वराज की बात करें, चाहे मदन लाल खुराना की बात करें, चाहे प्रवेश साहिब सिंह वर्मा की बात करें। अब देखिए ऐसे में जिस तरीके से यहां पर कहा जा रहा है, Saurabh Bhardwaj क्या कह रहे हैं सुनिए। Saurabh Bhardwaj ने नया बयान दे दिया है। Saurabh Bhardwaj ने कहा कि कई बार ऐसा हुआ है कि सरकार ने संविधान की मूल भावना से खिलवाड़ किया है और संविधान की मूल भावना के खिलाफ कानून पारित कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने उसको पलट दिया है। कई बार ऐसे बिल के साथ हुआ है। मेरा मानना है कि ये बिल जो कानून बन चुका है, दिल्ली सेवा अधिनियम बिल, ये भी संविधान की मूल भावना के खिलाफ है। ये कहा है किसने? आम आदमी पार्टी के एमएलए हैं Saurabh Bhardwaj. और देखिए आगे ये कह रहे हैं कि ये भी मेरे हिसाब से मूल भावना के खिलाफ है। और ऐसे में अब उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि आगे क्या लगता है, तो कह रहे हैं संविधान कहता है कि सरकार जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से चलेगी। ऐसे में ऊपर से नियुक्त, ऐसे में जो राज्यपाल बिठाए गए हैं उपराज्यपाल vk saxena जी, अब वो तय करेंगे, वो सरकार चला नहीं सकते। ये कहा है ऐसे में ऊपर से नियुक्त उपराज्यपाल सरकार नहीं चला सकते, यह संभव नहीं है। जब यह मामला अदालत में आएगा तो अदालत पलट जाएगी। फिर से इन्होंने कहा कि देखिए कि अब जो मामला ये आएगा अदालत में तो अदालत पलट जाएगी, ये कानून लागू करे और संविधान लागू करे तब तक अराजकता रहेगी। अब पूछा गया कि क्या लगता है दिल्ली में माहौल कैसा रहेगा, तो देखिए सौरभ भारद्वाज बता रहे हैं अराजकता। तब कहां गई इनकी अराजकता, ये जनता पूछ रही है। जब रातों रात सत्तर फाइलें विजिलेंस की वजह से बुलाई गई थी, विजिलेंस के साथ मिलकर केजरीवाल ने शीश महल को बनाया, कई फाइलों को चोरी कराने का काम किया, कई फाइलों को गायब कराने का काम किया। उसके अगले सुबह सौरभ भारद्वाज उठते हैं और आईपीएस अफसरों को धमकाते हैं, डराते हैं, नौकरी का खतरा मंडरवाते हैं और ये कहते हैं कि आपकी नौकरी खतरे में है। देखिए आईपीएस अफसर हैं, अधिकारी हैं, वहां पढ़ लिख कर पहुंचे उस कुर्सी तक, तो अपोज करेंगे। अपोज करने के वक्त ये हुआ कि इस कैमरे के सामने आईपीएस अफसरों ने बता दिया कि आम आदमी पार्टी का नेता ये कर रहा है। सौरभ भारद्वाज का नाम उछाला गया था। और देखिए दर्शकों, आज फिर से सौरभ भारद्वाज इसको असंवैधानिक करार दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं, अब एलजी साहब तो अराजकता फैलाएंगे और यहां पर अस्पतालों में बदलीकरण करेंगे और जल बोर्ड में घोटाला होगा, अधिकारियों के ऊपर शक्ति नहीं दिखाएंगे, मतलब अधिकारियों के ऊपर जो चीज करनी चाहिए वो नहीं करेंगे, अधिकारियों को भी सस्पेंड नहीं करेंगे। ये कह रहे हैं सौरभ भारद्वाज जी कि जिस तरीके से यहां पर अगर उपराज्यपाल सारे मामले को देखेंगे तो अराजकता फैलेगी, अस्पतालों में घोटाला होगा, मतलब इनके समय से अब जो है दिल्ली जल बोर्ड बदल जाएगा। दर्शकों, दिल्ली जल बोर्ड में करोड़ों का घोटाला हुआ है arvind kejriwal के शासन काल में। अब देखिए दिल्ली जल बोर्ड की ये बात कर रहे हैं, अस्पतालों की बात कर रहे हैं और गरीबों की पेंशन की बात कर रहे हैं, तो क्या उस वक्त गरीब नहीं थे जो सड़कों में उतरकर साइकिल पर arvind kejriwal के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे? क्या उस वक्त डीटीसी के ड्राइवर्स नहीं आए रोड पर तीन महीने पहले, जब इनकी सरकार अभी भी चल रही है और इनकी सरकार की वजह से जो घोटाले हुए डीटीसी ड्राइवर्स को, बसों के कंडक्टर्स को फीस नहीं दी गई, सैलरी नहीं दी गई, तो वो सड़कों पर मजबूर हो गए उतरने को। तब कहां थे सौरभ भारद्वाज, ये जनता पूछ रही है। और मैं जनता के माध्यम से ही बता रही हूं कि सौरभ भारद्वाज को भी इस लपेटे में लिया जा रहा है कि उनकी वजह से विजिलेंस में इतना ज्यादा ताल मटोल केजरीवाल ने आराम से किया, क्योंकि सौरभ भारद्वाज जैसे नेता हैं जो कंधे से कंधे मिलाकर सरकार के गलत कदमों पर सवाल नहीं उठाते हैं, जबकि ये कहते हैं कि हम तो ठीक कानून ला रहे हैं। तो देखिए ऐसे में जो 30% लोगों का मानना है कि Congress पार्टी को अब आम आदमी पार्टी दामन उसका छोड़ देगी, ये लग रहा है कि अध्यादेश पारित होने के बाद केजरीवाल की राजनीति थोड़ी सी डगमगा गई। देखिए आपको याद होगा गठबंधन से ऊपर केजरीवाल ने अध्यादेश को रखा, गठबंधन से ऊपर दिल्ली सेवा बिल को रखा, यानी कि गठबंधन से ज्यादा जरूरी ये चीजें हो गई, क्योंकि बहुत बड़ा घोटाला दिल्ली के अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग में थी और यही पूरा मामला तूल पकड़ा। राजधानी दिल्ली की बात है, इन्होंने तो पुराने नियमों को मानने से मना कर दिया। Congress पार्टी ने कैसे शासन चलाया, BJP ने कैसे शासन चलाया, तो ऐसे में देखिए आपको मैंने विस्तार से बता दिया है, उनचालीस परसेंट लोगों ने माना कि नहीं छोड़ सकते हैं। 30 परसेंट लोगों का कहना है कि शायद ये हाथ छोड़ सकते हैं, वहीं कुछ लोगों ने कहा कुछ अभी नहीं कह सकते। तो आप कौन से परसेंटेज से बिलोंग करते हैं जरूर मुझे कमेंट में बताइए। क्या आपको लगता है कि केजरीवाल वाकई Amit Shah की बातों को सच करते दिखाई देंगे? क्या अध्यादेश पारित होने के बाद, दिल्ली सेवा बिल पारित होने के बाद, कानून बनने के बाद Congress पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे? और तीसरी कमेंट आप ये करिए, क्या आपको लगता है कि केजरीवाल अभी भी गठबंधन में रहेंगे? और इधर Saurabh Bhardwaj इनके एमएलए का कहना कि अब एलजी साहब अराजकता फैलाएंगे, दिल्ली में अराजकता फैलेगी। जो भी आपकी राय जरूर रखें। वैसे अब ये कानून बन चुका है, कल ही इसको राष्ट्रपति जी से मंजूरी मिल गई। शुक्रिया।